आज हम देखेंगे शतांच और हजारवासे संबंदित मिथ्यधार्नाएं और साधारन गलतिया मिथ्यधार्ना एक अध्यापक ने श्यामुपट पर एक संख्या लिखी और बच्चों को इसे पढ़ने के लिए कहा करण ने इसे पढ़ा 4.635 गौरव ने इसे पढ़ा 4.635 और निर्मल ने इसे पढ़ा 4.635 पता कीजिए किसने दी संख्या को सही प्रकार से पढ़ा कई बार दशमलव संख्याओ यानि डेसिमल लंबर्स को गलत प्रकार से पढ़ा जाता है जैसे करण ने दशमलव बिंदू याने डेसिमल पॉइंट के बाद के अंको को इकटा एक संख्या के रूप में पढ़ा और गौरव ने दशमलव बिंदू को नजर अंदास कर पढ़ते समय संख्या का मान ही बदल दिया इस तरह से option 1 और option 2 गलत जवाब है सही समझ यह है कि दशमलव बिंदू के बाई और लिखे अंको को एक पूर्ण संख्या के रूप में पढ़ा जाता है लेकिन दशमलव बिंदू के दाई और के अंको को एक पूर्ण संख्या के रूप में पढ़ना गलत है दशमलव बिंदू के बाद हम सिर्फ अंकों को पढ़ते जाते हैं जैसे दी संख्यां को पढ़ेंगे चार दशमलव छ, तीन, पांच इस तरह निर्मल का जवाब सही है मित्याधार्ना दो समीर की माने समीर को केक का एक चौथाई भाग दिया और हीना को केक का शौण्य दशमलव एक, दो, पांच भाग दिया आपकी राये में किसे ज्यादा केक मिला कुछ बच्चे यहां समझते हैं कि दशमलव संख्याए भिन्नों यानि फ्राक्शन से बड़ी होती है वे तुलना करने के लिए गणितिय संक्रियाओं का प्रयोग नहीं करते और समझते हैं कि हीना को बड़ा भाग मिला है इस समझ के साथ ऑप्शन दो यह गलत जवाब दिया जाता है एक चौथाई और शौण्य दशमलव एक, दो, पांच की तुलना करने के लिए हमें दोनों संख्याए या तो दशमलव रूप में लानी होगी या भिन्नों के रूप में व्यक्त करनी होगी चलिए हम इन दशमलव रूप में व्यक्त करते हैं चुकि 0.125 पहले से दशमलव रूप में है इसलिए हम इसमें कोई बदलाव नहीं करेंगे एक चौथाई को हम दशमलव रूप में व्यक्त करने के लिए अंच और हर को 25 से गुना करेंगे इससे हमें एक चौथाई की तूल्यभिन यानि इक्वालेंट फ्राक्षन प्राप्थ होगी 25 बटे 100 इसका दशमलव रूप होगा 0.25 अब हम 0.25 और 0.125 की तूल्ना करेंगे यहाँ पूर्ण भाग बराबर है इसलिए हम दशाँच यानि टेंट्स के अंकों की तूल्ना करेंगे चौकि 2.125 से बड़ा है इसलिए हम कहते हैं कि 0.25 0.125 से बड़ी संख्या है इससे अब यह समझा जा सकता है कि समीर को बड़ा भाग प्राप्थ हुआ है इसलिए सही जवाब है option 1 अब हम देखेंगे शतांच और हजारवा से संबंदित साधारन गलतिया कुछ बच्चों को यह पता नहीं होता है कि किसी संख्या में दाई और स्थानी अमान यानि place values घटते जाते हैं दशमलव बिंदु के दोनों तरफ मिलते जूलते नाम देखकर उनकी यह समझ बन जाती है कि ऐसे स्थानों का मान बराबर है जैसे 0.428 में वे यह समझते है कि 4 दहाईया है, 2 सेकड़े है और 8000 है यह गलत समझ है सही समझ यह है कि 4 दशान्च है, 2 शतान्च है और 8000 है तो आज हमने देखी शतान्च और हजारवा से संबंदित मित्याधारनाय और कुछ साधारन गलतिया तो आज है